ज़्यूस ग्रीक धर्म यानी कि यूनानी धर्म में इन्हें थंडर गॉड यानी कि आसमान का देवता कहा जाता है। इनकी बीवी का नाम Hera, इनके बच्चे हेबी और एरिस। बट बच्चे यहाँ पर खत्म नहीं होते, क्योंकि कहा जाता है कि ज़्यूस बड़े मस्त मिजाज के देवता थे और इनका इंसानी औरतों के साथ में काफी संबंध था, जिनसे इनकी औलादें भी थी। और ऐसे बच्चों को हम डेमीगॉड्स कहते हैं, जो कि एक भगवान और एक इंसान के मिलन के बाद में पैदा होते हैं। जैसे कि आपने क्लैश ऑफ द टाइटन और रैथ ऑफ द टाइटन तो देखा ही होगा, और उसमें पर्शियस को तो आप जानते ही होंगे। पर्शियस भी एक डेमीगॉड थे और पर्शियस ज़्यूस के ही बेटे थे। और इस सीरीज में हम ज़्यूस के एक और डेमीगॉड बच्चे से मिलते हैं जिनका नाम है Heron. वैसे ग्रीक माइथोलॉजी के हिसाब से पर्शियस तो एग्जिस्ट करते हैं बट Heron एग्जिस्ट नहीं करते, तो इन्हें हम एक फिक्शनल कैरेक्टर कह सकते हैं। But we have a series on Heron and Zeus, so let's get into it. Hello hi नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजन सिंह, आप देख रहे हैं FeatFlix। और दोस्तों ये सीरीज और बहुत सारे मस्ट वॉच मूवीज और सीरीज सिर्फ नेटफ्लिक्स पर ही अवेलेबल है, मगर अनफॉर्चुनेटली नेटफ्लिक्स के अल्ट्रा एच डी अकाउंट आते हैं आठ सौ रुपये में, वो भी सिर्फ एक महीने के लिए। जी नहीं, बिल्कुल नहीं। अब आप पा सकते हैं नेटफ्लिक्स का अल्ट्रा एच डी अकाउंट सिर्फ ढाई सौ रुपये में, वो भी पूरे महीने के लिए। कैसे, ये जानने के लिए या तो यहाँ पर क्लिक करके हमारे डिटेल्ड वीडियो को देखिए, या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर हमसे तुरंत कॉन्टैक्ट कीजिए।
सब्सक्राइब कीजिए FeatFlix को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट मूवी अपडेट सबसे पहले देखने के लिए।
Blood of Zeus season one ये रिलीज हुई ऑल ओवर इंडिया में 27 अक्टूबर 2020 को, और ये रिलीज हुई इसकी original English as well as dubbed Hindi languages में। इसका पहला सीजन कंसिस्ट करता है मात्र आठ एपिसोड का, हर एक एपिसोड लगभग आधे घंटे के हैं, तो ओवरऑल Season 1 को आप सिर्फ चार घंटे में देख सकते हैं। स्टोरी फॉलो करती है एक आम आदमी Heron पर, जो कि ग्रीस में रहता है, जो कि फंस जाता है भगवान और शैतानों के जंग के बीच। लेटर ऑन उसे पता चलता है कि वो इतना भी कॉमन नहीं है जितना वो सोच रहा है, और ये कोई इत्तेफाक नहीं है कि वो क्यों भगवान और शैतानों के इस जंग के बीच फंस गया है, क्योंकि लेटर ऑन उसे पता चलता है कि सिर्फ वही है जो इस जंग को रोक सकता है। अब कैसे एक आम इंसान भगवान और शैतानों के जंग को रोक सकता है, इसका क्या रहस्य है, कुछ इसी स्टोरी पर गजब के एनिमेशन, गजब के Action और गजब की स्टोरी के साथ में एक्सप्लोर करती है ये सीरीज जिसका नाम है blood of Zeus season one.
Let's finish this.
First things first, इस सीरीज की स्टोरी एक नंबर है। अगर आपको लगता है कि इसमें भी वही घिसी पिटी स्टोरी होगी कि देवता का एक लड़का है जो कि शैतानों से इंसानों को बचाएगा, ब्ला ब्ला ब्ला, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। Trust me, you are in for a big surprise. इस स्टोरी में थ्रू आउट द सीरीज हर एक एपिसोड में ऐसे ऐसे खुलासे होते हैं कि आप दंग रह जाएंगे। बात करते हैं एनिमेशन और Action की, तो Action तो इस सीरीज में भर भर के है। भगवान का लंबा चौड़ा अवतार इंसानों के सामने और उनसे भी बड़े शैतान और शैतानों के अजीबो गरीब अवतार देखते ही बनते हैं। तो सीरीज भगवान का नेगेटिव साइड दिखाता है, मगर वहीं पर उनका पॉजिटिव प्यार भरा साइड भी दिखाकर आपको उनका इंप्रेशन बैलेंस्ड करके रखता है। सीरीज में ढेर सारे graphical as well as nude scenes भी है, तो सीरीज देखते वक्त रिमोट हाथ में रखिए, क्या पता कब क्या कहां कैसे स्किप करना पड़ जाए। सीरीज पिता और बेटे के एक कॉम्प्लिकेटेड रिलेशन को एक्सप्लोर करती है। ज़्यूस जो कि एक भगवान है तो उनकी वो रेस्पॉन्सिबिलिटी है, वहीं पर क्योंकि उनका एक इंसानी बेटा भी है तो उनकी तरफ भी उनकी कोई रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। मगर भगवान और इंसान के बीच के धर्म संकट के बीच ज़्यूस कैसे फंसे होते हैं और कैसे Heron को भी बड़ी मुश्किल होती है अपनी सच्चाई फेस करने में, और कैसे बस यूं ही नहीं दिखा दिया जाता कि यू नो व्हाट आप भगवान के औलाद हैं तो here are your powers, take it. नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सीरीज रियली अपना टाइम लेती है ताकि Heron के कैरेक्टर को डेवलप कर सके। और कहीं ना कहीं ये भी अच्छा लगा कि Heron को ऑलमोस्ट एक इंसानी दिखाया गया है, बिकॉज यू नो व्हाट, अगर उनको पावर्स दे दी जाती है और उनको बोलते हैं कि यू नो जाओ लड़ो तो मज़ा नहीं आता। थ्रू आउट द सीरीज ये दिखाया गया कि वो एक इंसानी है, वो अपनी कैपेबिलिटीज से हर एक जंग जीतने की कोशिश करते हैं। कुछ उसी तरीके से जिस तरीके से हमने क्लैश ऑफ द टाइटंस और रैथ ऑफ द टाइटंस में पर्शियस को देखा था कि कैसे वो एक नॉर्मल इंसान की तरह ही बड़े से बड़े शैतानों और देवता से लड़ जाते हैं। इस सीरीज की एक और बात अच्छी लगी कि इस सीरीज में ये दिखाया गया है कि कैसे भगवानों ने बहुत सारी चीज़ों को मेस करके रखा है और उस मेस को साफ करने के लिए इंसानों की ज़रूरत पड़ती है। यानी कि कहीं ना कहीं ये दिखाया गया कि भगवान तो इंसानों की मदद करते हैं, बट रिटर्न में इंसान भी भगवान की मदद कर सकते हैं। सीरीज की सबसे इंपॉर्टेंट बात, एक चीज़ जो आपको सबसे ज़्यादा पसंद आएगी वो ये कि सीरीज में ज़्यूस है, सीरीज में Heron है, तो आपको लगेगा कि ये लीड कैरेक्टर होंगे। नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। सीरीज में अगर आपको सबसे ज्यादा कोई इंप्रेस करेगा तो वो होगा सीरीज का विलन, जिसका नाम है सेराफिन, और उसकी बैकग्राउंड स्टोरी। आई मीन, जिस हिसाब से बंदे का पावर दिखाया गया है, इतना रूथलेस, इतना अत्याचारी, और जिस हिसाब से उसका कैरेक्टर बिल्डअप किया गया है, मुझे तो सीरीज का लीड रोल वही लग रहा था। और जब आप खुद ये सीरीज देखेंगे तो ट्रस्ट मी, आप खुद ज़्यूस और Heron में कम, सेराफिम से ज्यादा इंटरेस्टेड होंगे। ओवरऑल कहूं दोस्तों तो अगर आप एक Action पैक्ड Animation सीरीज देखना चाहते हैं जिसमें ढेर सारे सस्पेंस भी हो, तो ये सीरीज आपके लिए। आई I mean mean, ये सीरीज इतनी अच्छी है कि एक बार आपने इसे देखना चालू किया ना तो मेरी गारंटी है कि सीजन एंड होने तक आप इसे बंद ही नहीं करेंगे। And what I really wish is, I hope कि इस सीरीज के क्रिएटर इसका सीजन टू भी जल्द लाएं। तो दोस्तों इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए ओवरऑल मैं इस सीरीज को रेट करूंगा एट आउट ऑफ टेन। तो दोस्तों ये था हमारा रिव्यू नेटफ्लिक्स की series blood of Zeus season one का। अगर आपको हमारे ऐसे series reviews, movie reviews, Netflix, Amazon, Hotstar, YouTube, Alt Balaji, Voot etcetera offers अगर पसंद आते हैं और ऐसे ही ऑफर्स से अगर आप अपडेटेड रहना चाहते हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और हाँ, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूले। अंत तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Stay home, stay safe.